Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपनी कज़न सिस्टर की वीडियो शेयर कर रही हूँ। Combing, single braid and high bun की वीडियो शेयर करूँगी। तो आज की वीडियो में ना आप देख सकते हैं कि मेरी सिस्टर बिल्कुल Mirror के सामने बैठ के अपनी कॉम्बिंग करेंगी, फिर ब्रेड बनाएगी। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि ये है मेरी sister, मेरी कज़न sister. मेरी sister के बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हैं, सुंदर है, सिल्की हैं, शाइनी हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि वो अपने बालों को ओपन कर रही है और बालों की आप लेंथ देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर बाल हैं, बिल्कुल नेचुरल नेचुरल ब्राउन सा उसके बालों का शेड है। तो आप देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी है, कितने सुंदर बाल हैं। तो आज की वीडियो में ना मेरी sister सबसे पहले तो कॉम्बिंग करेगी, जो भी टैंगल्स हैं उन्हें रिमूव करेगी, उसके बाद उसे Single Braid बनानी है, उसके बाद वो High Bun भी करेगी। होप गाइज़ आपको आज की वीडियो अच्छी लगे। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। होप गाइज़ आपने लाइक अभी तक तो कर ही दिया होगा, और अगर आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक तो कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले ना वो फिंगर से ही अपने बालों को बिल्कुल सीधा कर रही है, टैंगल्स रिमूव करने हैं। इसके बाद बाल आप देख सकते हैं कितने सुंदर बाल हैं। बालों में ज़्यादा टैंगल्स नहीं हैं, बहुत कम टैंगल्स है। हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी मेरी sister को बिल्कुल भी नहीं है, मतलब बहुत कम बाल उसके निकलते हैं। इसका कारण यही है कि वो अपने बालों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखती है, बालों की जो केयर है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी करती है। शैम्पू, कंडीशनर, हेयर ऑयल या फिर स्पा, ये सारी चीज़ें टाइम पर बालों पर यूज़ करती हैं। तो बालों की लेंथ आप देख सकते हैं कि बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बालों में से सारे टैंगल्स को वो रिमूव कर रही हैं। तो गाइस समर में ना हमें अपने बालों का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ना समर में बाल बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं। कम से कम हफ्ते में आपको दो बार हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए और बालों में हैवी हेयर ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए। बहुत कम थोड़ा सा आप अपने बालों पर ऑयल लगाएं, ब्रेड बनाकर रखें। इसके अलावा नहाने से पहले आप दही अपने बालों पर लगाएंगे ना तो समर में बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको देखने में मिलेंगे। मेरी sister के बाल बिल्कुल पतले हैं, सिल्की हैं और आप देख सकते हैं कि सारे टैंगल्स को उसने अच्छी तरह से रिमूव कर लिया है। बहुत ज़्यादा टैंगल्स बालों में थे ही नहीं, बाल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट हैं, सुंदर हैं, सिल्की हैं, बालों की लेंथ बहुत अच्छी है।
मेरी sister ना अपने बालों पर जो प्रोडक्ट यूज़ करती हैं वो सारे मैट्रिक्स के प्रोडक्ट हैं। मैट्रिक्स का ही वो शैम्पू यूज़ करती हैं, कंडीशनर, सीरम और स्पा, ये चारों चीज़ें वो यूज़ करती हैं मैट्रिक्स की। ये जो मैट्रिक्स के शैम्पू वगैरह ना, ये सारे प्रोफेशनल शैम्पू, कंडीशनर, स्पा हैं, बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट हैं। तो देखिए सबसे पहले तो टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव करने के बाद अब वो ब्रेड बना रही है और Single Braid बना रही है कुछ इस तरह से। पीछे से ना थोड़ी सी उसने फ्रेंच ब्रेड बनाई है, मतलब बिल्कुल सारे बालों की फ्रेंच ब्रेड नहीं बनाई है, बिल्कुल पीछे के बालों पर वो फ्रेंच ब्रेड बना रही है। बालों में अभी ऑयल नहीं लगा हुआ है, तो इसके बाद उसे अपने बालों पर ऑयलिंग भी करनी है। ज़्यादा ऑयल हमें अप्लाई नहीं करना चाहिए विंटर्स में, तो चलो हम हैवी हेयर ऑयलिंग कर सकते हैं, बट समर में ज़्यादा ऑयल से बाल बड़े चिपचिप हो जाते हैं और समर में तो वैसे भी ऑयल लगाकर मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, तो आप बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से उसने ब्रेड बनाई है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है ब्रेड उसके बालों पर, क्योंकि बाल ना बड़े पतले हैं, लंबे हैं, बड़ी अच्छी लगती है ब्रेड। घर पर आप इसी तरह से ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। आप बालों को ज़्यादा ओपन ना रखें, ज़्यादा खुला ना छोड़ें, इस तरह से आप ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। तो देखिए गाइस ब्रेड कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। तो गाइस इसके बाद अब उसने ब्रेड को ओपन करना है और फिर High Bun बनाना है। आप भी घर पर इसी तरह से ब्रेड बनाकर रख सकते हैं या फिर बन भी बनाकर रख सकते हैं। मेरी sister अपने बालों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखती हैं, आ, मतलब अच्छे प्रोडक्ट यूज़ करती हैं। तो अगर आप भी अपने बालों को, बालों की लेंथ बढ़ाना चाहते हैं या फिर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, तो आप सबसे पहले तो ऑयलिंग अपने बालों पर कीजिए। इसके अलावा आप मतलब कुछ ना कुछ अपने बालों पर यूज़ करते रहें। ज़रूरी नहीं है कि बाहर के महँगे प्रोडक्ट से ही हमारे बाल ठीक होंगे। हमारी किचन में भी ऐसे ही कई इंग्रेडिएंट्स हैं जिससे हमारे बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं। दही आप यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी होम रेमेडी का आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ब्रेड बनाने के बाद अब उसने ब्रेड को ओपन कर दिया, अब उसे High Bun बनाना है।
मुझे अपनी sister के बाल बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं, बालों की लेंथ बहुत ही अच्छी है, कभी भी उसने अपने बालों पर ट्रिमिंग नहीं करवाई है, कभी भी अपने बालों को उसने बालों की कटिंग नहीं करवाई है। कैंची तो बिल्कुल भी कभी उसने अपने बालों पर नहीं लगाई है। मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि आप ट्रिमिंग की वीडियो शेयर कीजिए। तो गाइज़ जशन के जो वीडियोज़ है ना, उन पर बहुत कमेंट आते हैं कि ट्रिमिंग की वीडियो आप शेयर कीजिए। तो गाइज़ हमारे में बाल मतलब बिल्कुल भी नहीं काटते हैं तो मैं उसकी ट्रिमिंग की वीडियो नहीं शेयर कर सकती। तो देखिए, अब उसने हाई बन बना लिया है, बिल्कुल सिंपल तरीके से हाई बन बनाया है। और आप देख सकते हैं कि ये वाला हाई बन ना कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इस तरह से आप गर्मियों में हाई बन बनाकर रख सकते हैं। आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा हाई बन कर सकते हैं, या फिर आप जूड़ा स्टिक का यूज़ कर सकते हैं, या फिर टिक टैक क्लिप से अपने हाई बन को सिक्योर कर सकते हैं। होप गाइज़ आपको हाई बन भी अच्छा लगा होगा और ब्रेड की वीडियो भी अच्छी लगी होगी और आपने अभी तक वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दिया होगा। तो गाइज़ इसके बाद अब मेरी sister को ऑयलिंग करनी है, अपने बालों पर ऑयल लगाना है। तो गाइज़ अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और हो सके तो वीडियो को अपने Friends एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। मैं कोशिश करूँगी कि फ्यूचर में और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके साथ शेयर करूँ, हेयर स्टाइल की वीडियो, ऑयलिंग की वीडियो, हेयर वॉश की वीडियो और मतलब हेयर स्टाइल की वीडियो। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलूँगी, तब तक के लिए thank you, bye.